So hello everyone, very good evening to all of you. आप सभी का स्वागत है competition Community में और इस संग्राम सीरीज के तहत geography का यह पार्ट हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। अगेन मैंने लेक्चर नंबर वन के दौरान आप लोगों से जो डिस्कस किया था वो प्लेन्स के बारे में आपको बताया था। विशेष रूप से हमने तटीय मैदानों के बारे में देखा था, उसके जो सब डिविजन्स थे उसके बारे में हमने देखा था। यदि अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर उसे जरूर देखें। एक पार्ट हम जो है यहाँ पर करने वाले हैं इकोनॉमिकल geography से, मतलब एक जो physical geography वाला पार्ट हुआ और एक हम यहाँ पर इकोनॉमिकल या यूं कह सकते हैं इसको एक geography का अलग सेक्शन होता है जिसमें हम लोग ह्यूमन geography के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो दो पार्ट में इसको कवर किया जाता है, आपका भौतिक या फिर यूं कहें प्राकृतिक वाला पार्ट है, एक हमने वहां से कवर किया और एक यहां पर हम देखते हैं आर्थिक और साथ ही साथ इसमें मानवीय भूगोल का क्या क्या रोल होने वाला है। सिंपल सी बात है, अगर यहां पर हम बात करते हैं तो ये जो सेक्शन है, मतलब जो एनर्जी वाला पार्ट है, स्पेशली रीन्यूएबल एनर्जी वाला पार्ट है, ऊर्जा के नवीनीकृत संसाधन की अगर हम बात करें तो ये क्वेश्चन आपका पेपर फोर में भी पूछा जाता है, विशेष रूप से अगर एनवायरमेंट वाले सेक्शन से आप यहां पर देखें। और इसका जो कंटेंट है, यानी कि जो हम यहां पर करने वाले, जो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, उसको आप छत्तीसगढ़ के संदर्भ में भी आप देखेंगे। अगर क्वेश्चन यहां पर आते हैं, जैसे प्रश्न पूछा गया है कि भाई india में नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी जो है आवश्यक क्यों है, क्यों नेसेसरी है, इसके जो महत्व है, सिग्निफिकेंसेस और साथ ही साथ चैलेंजेस यानी कि आने वाली जो चुनौती है उसको समझाएं। तो जो क्वेश्चन जो मैं यहां पर देखना बताना चाह रहा हूं आप सभी को, वो ये नहीं है कि भारत में सौर ऊर्जा की क्या संभावना है या छत्तीसगढ़ में सौर ऊर्जा की क्या संभावना है या फिर पवन ऊर्जा की क्या संभावना है। नहीं, हम इस पर डील नहीं कर रहे हैं, हम जो है इन पर डील नहीं कर रहे हैं, इन पर क्वेश्चंस ऑलरेडी आपको पूछे जा चुके हैं। हम जो यहां पर डील कर रहे हैं या हम जिस चीज की यहां पर हम बात करने वाले हैं वो विशेष रूप से यहां पर जो ध्यान देने वाला है वो यह है कि नवीकरणीय जो ऊर्जा सोर्सेज होने वाले हैं, नवीकरणीय यानी कि ऐसे एनर्जी सोर्सेज जो लंबे समय तक एनवायरनमेंट में होने वाले हैं और जिसका हम यूज जो है वो काफी लंबे समय तक कर सकते हैं, इसका जो सोर्स होगा, इसका जो स्रोत है वो समाप्त नहीं होने वाला, उसको हम नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत के रूप में हम जानते हैं। अनलाइक जैसे कि आपके फॉसिल फ्यूल्स हो जाते हैं यानी कि जीवाश्म ईंधन हो जाते हैं, पेट्रोलियम्स है, कोल है एंड ऑल, ये कहीं ना कहीं एक समय के बाद समाप्त हो जाने हैं। साथ ही साथ इनका जो यूज किया जाता है, इनका जो उपयोग किया जा रहा है, उससे पर्यावरण को नुकसान भी बहुत ज्यादा होता है, इतने भी जितने हम परंपरागत सोर्सेज देखते हैं या गैर नवीनीकृत सोर्सेज देखते हैं। तो बेसिक चीज तो ये आप सभी को पता है। क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं कि भाई इसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों आवश्यक है और क्या-क्या प्रॉब्लम्स या चैलेंजेस हमारे साथ आ सकते हैं। ठीक है, तो देखिए सिंपल सी बात, जब हम बात कर लेते हैं सौर ऊर्जा के संदर्भ में, जब हम बात कर लेते हैं पवन ऊर्जा, ये दोनों मेन है, याद रखना।
इन दोनों को फोकस इसलिए किया जा रहा है क्योंकि भारतीय स्तर पर ये दोनों मेन है। इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं तो आपको बायोमास, ये भी आज के समय में काफी इंपॉर्टेंट इसका रोल है। देखिए हालांकि अगर हम रेशियोज की बात करते हैं कि टोटल कैपेसिटी कितनी है, क्या है एंड ऑल एवरीथिंग, उसको भी अभी चर्चा कर लेता हूं, ठीक है। पहले मेन जो है हमारे पास उसके हम नाम लिख लेते हैं। इसके अलावा हमारे पास और क्या उपलब्ध है, जल विद्युत यानी कि हाइड्रो, ठीक है, जल विद्युत हमारे पास हाइड्रो इलेक्ट्रिक भी यहां पर अवेलेबल है। इसको भी हम दो पार्ट में पढ़ते हैं, एक होता है आपका लघु यानी कि स्मॉल वाला हो जाएगा और एक हो जाता है आपके बड़े यानी कि लार्ज वाला, ठीक। इसके अलावा हम देखते हैं ये तीन हो गया आपका नंबर वन, ये नंबर टू, ये नंबर थ्री, ठीक, ये नंबर फोर हो जाएगा बायोमास है। नंबर फाइव में हम बात कर लेते हैं आपका जिसको जियोथर्मल कहा जाता है। जियोथर्मल बोले तो सर इसको हम जानते हैं जो धरती के अंदर का जो तापमान होता है, जैसे आपने ताता पानी में देखा होगा, वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा हायर होता है बाकी जगह की तुलना में, ठीक है ना। तो इस प्रकार से इस प्रकार की जो ऊर्जा यानी एनर्जी मिलती है इसको हम लोग भूतापीय यानी कि जियोथर्मल के रूप में हम जानते हैं। और एक और जो हो जाता है वो टाइडल एनर्जी के रूप में यानी कि ज्वारीय ऊर्जा, हालांकि ये बहुत कम जगह आपको देखने को मिलेगा ज्वारीय ऊर्जा बोले तो सर टाइडल। अगर हम इसको रखें एक क्रम में बनाए कि सर जो बड़ा वेटेज है, जो बड़ा योगदान है, कंट्रीब्यूटर है, वो कौन है, तो एक तो सौर ऊर्जा में मिलेगा लगभग लगभग अगर यहां पर हम बात करते हैं तो ये ऑलमोस्ट 61 के आसपास समथिंग हमारे पास जो है इंस्टॉल्ड कैपेसिटी आपको देखने को मिलेगी, अबाउट है ना 61 गीगावाट के आसपास। ये जो पवन ऊर्जा है ये लगभग 41 गीगावाट के आसपास आ चुका है ये। और ये जो है आपका दोनों मिला के यानी कि लघु और बड़े, लघु में आपका फोर चार गीगावाट के आसपास है लगभग, और ये लगभग आपके 46 के आसपास है। तो ये लगभग लगभग संभवतः है ना, ये 50 गीगावाट के आसपास आपको देखने को मिलेगा। मोरल ऑफ द स्टोरी ये है 6 4 10 और 50, यानी कि लगभग लगभग हम जो है वो 200 गीगावाट के आसपास हैं। अलग अलग मंत्रालयों से रिपोर्ट के अकॉर्डिंग या फिर यूं कहें अलग अलग वेबसाइट की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपको अलग अलग जानकारी मिलेगी, लेकिन जो नवीकरणीय मंत्रालय है उसका जो रिसेंट रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं। यहां पर अगर मैं बायोमास की बात करता हूं तो ये लगभग हमारे पास 9 गीगावाट के आसपास है। और साथ ही साथ अगर हम बात कर लेते हैं एक और ऊर्जा संसाधन है हमारे पास जिसको हम लोग जानते हैं कि इसके रूप में परमाणु यानी कि न्यूक्लियर, याद रखना, ठीक है ना, न्यूक्लियर परमाणु, ये लगभग 6.78 गीगावाट है, ये ये फिक्स है, ऑलमोस्ट है, है ना, तो 6.78 गीगावाट। तो इस प्रकार से अगर आप देखोगे तो ऊर्जा संसाधन जो है वो हमारे पास जो उपलब्ध है या इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है यानी कि हमारी जो क्षमता है वो लगभग लगभग है 200 गीगावाट के आसपास है, अबाउट कितना है बेटा, 200 गीगावाट। अभी ये सब अभी क्वेश्चन पे हम आए नहीं है, अभी तो केवल हम डेटा देख रहे हैं, अभी केवल भूमिका बना रहे हैं ताकि इन क्वेश्चन को बड़े क्वेश्चन के रूप में अगर दिया जाए तो हमारे पास ये चीजें उपलब्ध होनी चाहिए, ये मटेरियल हमारे पास उपलब्ध होना चाहिए। एक आध को उठा के पूछ दे तो हमारे पास चीजें होनी चाहिए। अगर सोलर से संबंधित क्वेश्चन आता है फिर अंदर की चीजें अगर पूछ देती तो हमारे पास चीजें होनी चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर किसी भी बड़े क्वेश्चन में अगर आपको पूछा जाएगा, यानी कि इन छह सातों एनर्जी के रूप में किसी भी बड़े क्वेश्चन में, मतलब इसका संदर्भ सिर्फ इसके लिए नहीं है, ये किसी भी क्वेश्चन के साथ आप इसको मिला के लिख सकते हैं। इनफैक्ट अगर ऐसे के लिए भी अगर आपके पास पॉइंट आएगा तो भी आप उसको डाल सकते हैं। मैंने फिर से कहा, ना सिर्फ indian geography, सीजी geography में भी आप इन चीजों को आंसर के रूप में इसको इंसर्ट कर सकते हैं भी, यानी आ, आगे जो चीजें मैं दिखाऊंगा कि क्या क्या हमारे पास चुनौतियां हैं और क्या क्या चीजें हम इससे कर सकते हैं उसको। और साथ ही साथ आप इसको एनवायरमेंट वाला जो पेपर होगा, यानी कि पेपर नंबर जो फोर होगा, वहां पर भी ये सिलेबस में दिया हुआ है ऊर्जा से संबंधित, उन सभी जगह पर आप इन चीजों को इंसर्ट कर सकते हैं, यानी कि डाल सकते हैं। ठीक है, आइए चर्चा कर लेते हैं आगे। यहां पर हम लोग देख लेते हैं क्या क्या चीजें हमारे पास है। सबसे पहले मैंने यहां पर आप लोगों को बता दिया कि ये इतने पास इतने सारे सोर्सेस हमारे पास उपलब्ध हैं। अब हम यहां पर बात करने वाले हैं कि सर ये जो सोर्सेस हमारे पास उपलब्ध हैं इनमें क्या क्या कैसे कैसे यूटिलाइजेशन होता है, सौर ऊर्जा का कन्वर्जन कैसे होता है, विंड एनर्जी का कैसे होता है, कहां कहां पर संभावना है, उसकी चर्चा मैं यहां पर नहीं करने वाला हूं। सिंपल सी बात है, वो बहुत ही आसान सा चीज है। जैसे सौर ऊर्जा की हम यहां पर बात करते हैं तो हमारा जो देश भारत जो है वो भूमध्य रेखा के जस्ट ऊपर है, या यूं कहें कर्क रेखा से आधे पोर्शन में हमारा india जो आता है, या यूं कहें कि भाई ट्रॉपिक ऑफ जो कैंसर यानी कि कर्क रेखा है वो भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है। तो इस प्रकार से आप चाहे तो आप मैपिंग में बता सकते हैं ये कर्क रेखा है, है ना, यहां से india का इधर आधा पोर्शन, इधर आधा पोर्शन है, मतलब कहीं ना कहीं हम ट्रॉपिकल वाले रेंज में है, उष्णकटिबंध वाले क्षेत्र में, तो हमारे पास संभावनाएं ज्यादा हैं। क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है इसलिए हम इसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बट अपने माइंड में इसको याद रखना है। सेम फॉर विंड एनर्जी, अगर पवन ऊर्जा की यहां पर हम बात करते हैं तो हमारे पास लंबा कोस्टल एरिया है, आप उसको लेंथ में भी आप बता देना कि भाई ये देखिए इस प्रकार से हमारे पास लंबाई है, इसलिए हमारे पास पवन ऊर्जा की संभावनाएं भी हमारे पास बहुत अधिक है, ज्यादा है। इस प्रकार से आप उनमें भूमिका बना सकते हैं, कारण जो है वो आप वहां पर बता सकते हैं। अब यहां पर आपको जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो चीज फील करनी है, मतलब क्वेश्चन का जो डिमांड है, क्वेश्चन का जो डिमांड है उसके अकॉर्डिंग, तो क्वेश्चन का जो डिमांड है बेटा, इसमें एक चीज और आप समझना, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है ना, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसमें क्या क्या चीजें आप जैसे पीएम मोदी के कुछ जो मिशन है या मिशन पंचामृत की जो चीजें हैं, विशेष रूप से कई बार इसको प्रीलिम्स में आपने पढ़ा भी होगा और आया भी है और आपको याद होना भी चाहिए, जिसमें से जो बेसिक चीज है, मतलब india के क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या क्या एम है, यानी कि क्या क्या हमारे पास फ्यूचर विजन है, किसको लेकर, रिन्यूएबल एनर्जीज को लेकर, उसको अपने माइंड में भी रखना है और उसको इंसर्ट भी करते चलना है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे क्या-क्या चीजें टारगेटेड है, तो सबसे पहले है 2030, दो आप ना नीचे से स्टार्ट करना। जनरली ऐसा होता है ना कि हमको सारे पॉइंट्स याद होते हैं और एकदम हम लोग सीधा 70 को लिख देते हैं 2070 तक। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है रूल कि आपको ये पहले लिखना है ये बाद में लिखना है, या लिख दोगे तो गलत हो जाएगा, नहीं। बट कई बार क्या होता है ना कि इंपैक्ट थोड़ा सा खराब हो जाता है। आप कोशिश करें कि जो रिसेंट या जो सबसे जरूरी जो चीज है या जो डायरेक्टली क्वेश्चन को डील करता है या जो क्वेश्चन की डिमांड है, आप उसको पहले लिख दो। बात समझ आ रही है? एक क्रम में लिखो भाई, पहले 30 आएगा देन 70 आएगा। या दूसरा क्वेश्चन का डिमांड ही रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित है, तो ठीक है, हम जो दक्ष, हम जो हैं, जितने हम यहां पर, अ, इंस्टॉल्ड कैपेसिटी हम लिए हुए हैं, क्या उतना अभी है हमारे पास, या 2030 तक क्या उतना हम 50% लेकर आने वाले हैं, क्या ऐसी चीजें हमारे पास कही गई है, या क्या कुछ ऐसा मिशन हमारे पीएम साहब ने कहा है, इन चीजों को आप ध्यान में रखिए। तो 2030 तक इन्होंने कहा है कि भाई india का जो रीन्यूएबल एनर्जी है, मतलब ऊर्जा के गैर परंपरागत संसाधन, गैर परंपरागत संसाधनों से, गैर परंपरागत संसाधनों से हम कितने एनर्जी ले सकते हैं या कितना हमारे पास कैपेसिटी होना चाहिए। तो कहता है कि भाई लगभग 500 गीगावाट क्या होनी चाहिए, हमारी क्षमता होनी चाहिए, यानी कि इतना हमारे पास कैपेसिटी होना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको क्या दिखाया था, आइए वापस आइए, यहां पर आप देखिए लगभग 200 गीगावाट ये हो रहा था, लगभग है ये ना, इसमें आगे पीछे अपन हो सकते हैं, तो लगभग 200। और अभी क्या चल रहा है, 2024 चल रहा है, मतलब 25, 26, 27, 28, 29, 30 आने वाले इन तीन वर्षों में, सॉरी आने वाले इन छह वर्षों में, हमारे पास अभी 24 चल रहा है, तो आने वाले इन छह वर्षों में इस क्षमता को बढ़ाकर हमको दोगुने से भी ज्यादा करना पड़ेगा, तब तो हम 500 गीगावाट तक आएंगे, राइट। और यह कहना है कि india के पास जितना भी संसाधन होगा, अभी वो नहीं पड़ रहा है कि 2030 में कितना होगा, वो संभावित है। तो इनका यह कहना है, दूसरा स्टेटमेंट यह कहना है, इसी से निकल कर आता है कि भाई जितने भी क्षमता होगी उसका 50% जो है वो किनसे लिया जाएगा, इन्हीं गैर परंपरागत संसाधनों से, या इसी को हम बोल देते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से। मतलब मान लेते हैं भारत जो है एक्स अमाउंट जो है या एक्स एनर्जी प्रोड्यूस करता है, ठीक है, एक्स गीगावाट प्रोड्यूस करता है, तो भैया एक्स बाई टू गीगावाट यानी कि जितना भी होगा उसका आधा जो है वो कहां से लेंगे हम, इन गैर परंपरागत संसाधनों से लेंगे। ये सब आंसर में आपको फीड करना है, ये डेटा मैं आपको बता रहा हूं कि इसको आंसर में अपने को डालना है, ऐड करना है, ठीक है। इसके अलावा फिर आपने बता देना है कि सर ये तो ठीक है, हमको यह भी बताना है कि 2070 तक टू जीरो सेवन जीरो, 2070 तक हमको नेट जीरो कार्बन एमिशन यानी कि शून्य शुद्ध कार्बन उत्सर्जन को बिल्कुल क्या कर देना है, बिल्कुल जीरो लेवल तक लेके जाना है। अब जीरो लेवल तक हम तभी लेकर जाएंगे जब हम पूर्ण रूपेण जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस पर डिपेंड हो जाएंगे, क्योंकि जितने भी आपके कार्बन एमिशन वाली जो उत्सर्जन करने वाली जितने भी आपके पास सोर्सेज होते हैं, जैसे आप पेट्रोलियम ले लीजिए, आप कार्बन ले लीजिए, कोयला ले लीजिए, जितने भी चीजें होती हैं कहीं ना कहीं सबके सब हाइड्रोकार्बन्स हैं और सबके सब जो है वो ऊर्जा के गैर परंपरागत सॉरी परंपरागत स्रोत यानी कि ऊर्जा के गैर नवीनीकृत सोर्सेस के अंतर्गत आते हैं। तो अल्टीमेटली हम यही कहना चाह रहे हैं कि हम उन सोर्सेस पर डिपेंडेंसी को क्या कर देंगे, पूरी तरीके से खत्म कर देंगे और पूरी तरीके से डिपेंडेंसी हम लेकर आने वाले हैं ऊर्जा के इन नए स्रोतों पर, नवीनीकृत संसाधनों पर। यहां तक बात समझ आ गई। इन सारी चीजों को आपके उस बड़े क्वेश्चन में, उस बड़े जो आंसर लिखने वाले हैं उसमें आपको वैल्यू एडिशन के तौर पे ऐड करना है। फिर आपको मेन चीज पर आना है कि क्यों हमको आवश्यक है, जो कि क्वेश्चन आपको पूछा गया था, भाई इसका महत्व बताएं कि क्यों आवश्यक है और क्या-क्या चुनौतियां आने वाली हैं, इस पर चर्चा करते हैं। आइए फटाफट। सबसे पहले हम यहां पर बात करने वाले हैं कि भाई ये ऊर्जा के उन संसाधनों में से है जो सस्टेनेबल है, यानी कि ऊर्जा का यह सतत स्रोत है। और सतत का मतलब होता है जिसको आप वर्तमान में भी यूज कर पा रहे हो और साथ ही साथ भविष्य में भी यूज कर पाओगे, भविष्य में भी आप उपयोग कर पाओगे, और इसका नुकसान यानी कि ड्रॉबैक जो है वो लगभग ना के बराबर होगा। यही तो सतत होता है ना बेटा, सतत ऊर्जा। या हम जब बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की, हम बात करते हैं सतत विकास लक्ष्यों की बात करते हैं, तो उसका मोटो ही यह होता है ऐसे विकास लक्ष्यों की पूर्ति या ऐसा विकास जो वर्तमान में तो हो ही, साथ ही साथ ऐसा हो कि वो आने वाले भविष्य या आने वाली पीढ़ी के लिए भी सुरक्षित हो और उन्हें किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाए या पर्यावरण को नुकसान न पहुंचाए। यही सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का एक एम होता है। तो उस प्रकार से जब हम इस ऊर्जा को हम देखते हैं तो ये ऐसी ऊर्जा है जो हमारे लिए भविष्य में उपलब्ध है ही, मतलब इनका जो सोर्स है वो कैसा है, बहुत ही ज्यादा है, ये अनलिमिटेड है बेटा, याद रखना। सोर्स कैसे, इसका जो स्रोत है वो आपका अनलिमिटेड है यानी कि असीमित है। साथ ही साथ यह जो है वो प्रदूषण भी क्या करता है, बहुत कम फैलाता है। आप इसके एक्सटेंशन में लिखिएगा, प्रदूषण जो है वो लगभग न के बराबर है, पूरा तो नहीं लेकिन लगभग ना के बराबर है। तो इनके विस्तार में आप लिखिएगा, क्योंकि की पॉइंट बस लिखने से काम नहीं चलेगा, वो तो मैंने आपके लिए यहां पर बताया ताकि आपको चीजें याद रहें। इनको आप अपने शब्दों में, अपने सेंटेंस में आप लिखें। साथ ही साथ लिखने के दौरान या लिखने के बाद आप मुझे सेंड भी कर सकते हैं, आप टेलीग्राम में जुड़े होंगे तो आप डेफिनेटली आप मुझे भेजिए, मुझे बताइए कि देखिए सर हमने ऐसे आंसर लिखे हैं, तो आप वहां से बिल्कुल आंसर ले सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, हम आपको आंसर बता देंगे वहां पर, ठीक। चलिए फिर यहां पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, यानी कि यहां पर हम जॉब के तौर पे यानी कि रोजगार के अवसर के रूप में भी रोजगार के अवसर के रूप में भी हम क्या कर सकते हैं, इसको ले सकते हैं। बोले सर कैसे रोजगार के अवसर? आप देखिए जगह जगह हम जैसे सोलर पावर प्लांट लगाएंगे या फिर हम जगह जगह पर विंड एनर्जी के लिए प्लांट्स लगाएंगे, रिन्यूएबल एनर्जी के तहत हम बायोमास के तहत अगर हम प्लांट लगाते हैं या अन्य चीजें लगाते हैं। जैसे क्या होता है, कोयले के क्षेत्र में देखिए एक क्षेत्र अधिकार होता है, जली गवर्नमेंट ऑफ india जो है, सीआईएल जो है उसके अंतर्गत काम करती है, एनटीपीसी जो है वहां से पावर प्रोड्यूस करती है। अगर आप देखेंगे फ्यूल के संदर्भ में तो ओएनजीसी, मतलब गिनी चुनी कंपनियां हैं। ऐसा आपने शायद ही सुना होगा कि कोई व्यक्ति जो है ये इन चीजों से संबंधित ऊर्जा प्रोड्यूस कर पा रहा है। लेकिन सोलर एनर्जी के केस में हो सकता है नंबर ऑफ बैटरीज आपकी बनेंगी, बैटरी स्टोरेज कैपेसिटीज बनेंगी, बहुत सारी चीजें, यानी कि जॉब अपॉर्चुनिटी आपको भर भर के मिलने वाली है। आप देखेंगे तो सोलर इंजीनियर के कोर्सेज भी अलग अलग यहां पर आपको देखने को मिलते हैं और बहुत कम टाइम पे इसको आप जो है अचीव कर पाएंगे। मतलब यह है कि ठीक है लॉन्ग टर्म तो नहीं, लेकिन इतना होगा कि एक सस्टेनेबल टाइम के लिए, एक सस्टेन टाइम के लिए आपको रोजगार के अवसर मिलेंगे। थर्टी फोर्टी ईयर तक आप पर्टिकुलर साइकिल में रोजगार प्राप्त कर सकते हैं और एक अच्छी खासी जिंदगी यहां से जी सकते हैं। दूसरा हम यहां पर, तीसरा हम यहां पर देखने वाले हैं डाइवर्सिफाइंग एनर्जी सप्लाई। मतलब हमने यहीं पर कहा कि ऊर्जा की जो आवश्यकता है, ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति, और इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि भारत जो सामना करने वाला है वो एनर्जी क्राइसिस का सामना करने वाला है। आपने अगर देखा होगा ऊर्जा संकट, ये बहुत खतरनाक संकट है। आप इसको इस प्रकार से फील करिए, बहुत सारे आजकल शहरों में भी हो रहा है, थोड़ा सा हवा तूफान नहीं आता, लाइक आंधी तूफान नहीं आता कि क्या होता है, आपने देखा होगा लाइट गोल हो जाता है। कई जगह तो चौबीस चौबीस घंटे ब्लैकआउट होता है, अगर आपने नोटिस किया होगा। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। तो कम से कम हम इन चीजों से बच सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर हम पूरी निर्भरता, अगर हमारी ऊर्जा निर्भरता क्या हो रही है यहां से आपकी कम हो रही है, क्योंकि पूरी डिपेंडेंसी अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस के बजाय नॉन रिन्यूएबल या हम परंपरागत स्रोतों पर रखेंगे तो ये हाल होना तय है। और वहीं अगर हम इसको ले लें, मतलब हम डायरेक्टली हम इसको अगर यूज कर लें, मतलब हम कहीं पर सोलर पावर प्लांट्स लगा लें जहां पर पवन ऊर्जा की उपलब्धता है हम पवन ऊर्जा लगा लें, हम जहां पर बायोमास की उपलब्धता है हम वो लगा लें, तो कहीं ना कहीं इससे हम बच सकते हैं, हम ऊर्जा संकट से हम यहां पर बच सकते हैं। फिर यहां पर हम बात कर लेते हैं पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई का मतलब होता है सिंपल, ये भी उसी उसी प्रकार का है, लेकिन ये थोड़ा सा अलग इसलिए होगा क्योंकि ऊर्जा का जो सप्लाई किया जाता है अलग अलग केंद्रों में, अलग अलग क्षेत्रों में, मतलब हम कह सकते हैं ऐसे क्षेत्रों में जहां पर ऊर्जा का नामो निशान नहीं है, वहां पर आप रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस का उपयोग कर पाएंगे। जैसे उदाहरण के तौर पे जब हम बात कर लेते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में या वनांचल वाले क्षेत्रों में, ठीक है, यहां पर क्या होता है, आप स्ट्रीट लाइट के तौर पे, स्ट्रीट लाइट के तौर पे, ठीक, या फिर आप यूं कहें बैटरी स्टोरेज के तौर पे, आप बैटरी वाली जो लाइट्स होती हैं, आपने एक बार स्टोर किया उसके बाद बैटरी के रूप में आप ओवरनाइट इसको यूज कर सकते हैं, चला सकते हैं। अगर आपने नोटिस किया, अगर आपने देखा होगा तो सौर ऊर्जा का उपयोग देखिए सड़कों में तो होता ही है या शहरों में तो होता ही बड़े स्तर पर, लेकिन ग्रामीण स्तर पर भी वहां के घरों को रोशन करने के लिए अपन जनरली यूज करते हैं। हम एज अ पावर बैंक के रूप में हम इसको यूज कर रहे हैं, ना सिर्फ सौर ऊर्जा बल्कि जितने भी हमारे पास ऊर्जा संसाधन है जहां पर ये उपलब्ध है। इसकी सबसे बड़ा ड्रॉबैक में वही आता है कि इनकी उपलब्धता है वो कंटिन्यू या 24/7 सब जगह आपको नहीं मिलेगी, वो लिमिटेशंस है। तो चुनौतियों के अंतर्गत हम उसी को हम यहां पर देखने वाले हैं। बहरहाल हमने यहां पर बात कर ली थी क्यों हमारे पास आवश्यक है, आप ये वाला पॉइंट लिखिएगा, साथ ही साथ इन पॉइंट्स की भी चर्चा करिएगा कि क्यों हमारे लिए आवश्यक है। हम यहां पर चलते हैं समस्याओं पे या आने वाले जो चुनौतियां हैं, प्रॉब्लम्स हैं, हम उसकी हम यहां पर बात कर लेते हैं। तो क्या-क्या चुनौतियां हमको यहां पर देखनी पड़ेगी। सबसे पहले integration with the main grid. Main grid का मतलब क्या होता है, अगर आपने देखा होगा कहीं पर किसी गांव में अगर विद्युतीकरण करना होगा तो यहां पर बहुत सारे आपके खंबे होते हैं और इन खंभों से संबंधित अलग-अलग जैसे लाइंस गुजरी होती है, आपने देखा होगा इस प्रकार से खंबे होंगे, बड़ी लाइंस होंगी और ये ग्रिड्स होती हैं। मतलब जहां पर मान लेते हैं ये ऊर्जा का केंद्र हो, यहां पर एनटीपीसी है, एनटीपीसी ने अपना कोई ऊर्जा बनाया तो बड़े-बड़े आपके सब स्टेशंस मिलेंगे, सब स्टेशंस के बाद फिर छोटी-छोटी लाइंस मिलती है, मतलब एक प्रकार से कहते हैं कि कनेक्टिविटी होती है। रिन्यूएबल एनर्जी के केस में ऐसा हमको बहुत कम देखने को मिलता है। रिन्यूएबल एनर्जी जो केसेस में अगर मैं बात करता हूं या ऊर्जा स्रोतों के संदर्भ में अगर हम बात करते हैं तो वहां पर जनरली यह पाया जाता है कि जहां पर वो जिसकी उपलब्धता है, जैसे हमने सोलर ग्रिड यहां पर बनाए या सोलर पैनल हमने यहां पर बनाया या सोलर पैनल से हमने क्या किया, वहां से एनर्जी प्राप्त करी, या विंड एनर्जी से विंड लगाकर, विंड टनल, विंड टर्बाइन लगाकर हमने एनर्जी प्राप्त करी, तो ऐसे केसेस में ऊर्जा केवल उन्हीं स्थानों में मिलेगी जहां पर आपने इसको इंस्टॉल किया है, यानी कि जहां पर आपने इसको लगाया है। आपको लंबे चौड़े क्षेत्र में ऊर्जा प्राप्त करने के लिए इन ग्रिड का इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा और अभी यह कैलकुलेटेड नहीं है कि इसमें पावर लॉस कितना होगा, क्योंकि यह भी एक फैक्टर होने वाला है मेरे दोस्तों, ध्यान से समझना, जिसको सेकंड के यहां पर हम बात करते हैं, ये कॉस्ट फैक्टर आने वाला है। पहला तो आपको समझ आ गया कि ये मुख्य लाइन के साथ, मुख्य लाइन के साथ जोड़ना, इंटीग्रेट करना, तो ये बड़ी समस्या है। ये फैक्टर है, यानी कि लागत ये बहुत भारी पड़ने वाला है। जैसे एनर्जी लॉसेस की हम बात करते हैं या एफिशिएंसीज की हम बात करते हैं, आपने देखा होगा जब भी एक जगह से दूसरी जगह पावर सप्लाई किया जाता है उस दौरान पावर में आपको डेफिनेटली लॉसेस यानी कि कमी आपको देखने को मिलती है, क्योंकि एफिशिएंसी जो रहती है उसकी जो गुणवत्ता वो पूरी नहीं होती, कहीं ना कहीं लॉसेस होता है। दूसरा, इसके अलावा आपको उस प्रकार के भी लॉसेस देखने को मिलते हैं जिसमें जैसे कई बार बिजली चोरी होने का डर होता है। तो ये छोटी छोटी समस्याएं हैं जो यहां पर भी आपको देखने को मिलेगी, यहां पर भी आने वाली होंगी। एक और बड़ा फैक्टर यह है कि इसमें जो आपका इंस्टॉलेशन जो कैपेसिटी होती है वो, या यूं कहें जो हम स्टार्टिंग में जब हम आ, जब लगाते हैं इसको तो हमारे पास जो लागत होता है, यानी कि जो पहले जो लगाया जाता है, जिसको हम कह सकते हैं स्थापना करने के दौरान दौरान आने वाला खर्च, यही होता है जिसको शुरुआती लागत बोलते हैं, शुरुआती लागत। तो ये बहुत ज्यादा होता है। मतलब आप समझिए जैसे सोलर पैनल ही लगा रहे हैं या आप विंड टरबाइन भी लगा रहे हैं तो लाख डेढ़ लाख का अच्छा खासा आपका खर्चा वहां पर बैठता है। और ये आप समझिए अगर कोई व्यक्ति, जैसे उदाहरण के तौर पे मान लेते हैं एक मिडिल क्लास फैमिली है, उस मिडिल क्लास फैमिली की अगर हम बात करते हैं, उसका ऑन एन एवरेज महीने का जो बिल है वो पांच सौ रुपए है, तो साल भर का कितना हो गया आप निकाल लीजिए यहीं से, तो ये लगभग आपको मिलेगा बारह पंचे ही हो गया तुम्हारा साठ। चलिए, मतलब साल भर का आपको कितना बिल देना पड़ेगा यहां पर, छह हजार आपको देना पड़ेगा। ठीक है सर, दस साल का निकाल लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये हो जाएगा, ये एक साल का है ना छह हजार, तो दस साल का कितना हो जाएगा यहां पर आपका ये साठ हजार। चलो मोटा मोटी आप इसको ले लो अस्सी हजार ले लो, क्योंकि हो सकता है बाद में कुछ यूनिट वगैरह रेट वगैरह भी आपके बढ़ेंगे। और आप जब सौर पैनल लगा रहे हैं, विंड टनल तो खैर आप या विंड टरबाइन तो आप अपने अकेले के लिए लगा भी नहीं सकते, मतलब जनरली ऐसा होता है ना कि सौर पैनल जो रहता है उसको आप भले आप लगा सकते हो, छोटी मोटी जो रोशनी है, ये छोटी मोटी सहायता वो आप ले सकते हैं। एक बड़े स्तर पर, वृहद स्तर पर लगाने के लिए आपको ठीक ठाक खर्चे यहाँ पर करने पड़ते हैं। तो इंसान को लगता है कि भाई दस साल में जितना मैं खर्चा यहाँ पर करूंगा उससे अच्छा तो मैं जो है इसको लाइक किसी दूसरे जगह पे लगा देता हूँ, सरकार तो वैसे बिजली मेरे को दे रही है। ये लोगों की सोच होती है, मतलब वो ये नहीं समझते कि उसका लॉन्ग टर्म यूज काफी ज्यादा अच्छा होने वाला है। मतलब बड़े स्तर पर जो प्रयोग किया जा सकता है, बड़े स्तर पर जो पैसा लगाया जा सकता है, वो आम आदमी, थोड़ा सा आम आदमी की पहुंच से भी दूर है। हाँ, सरकार इस पर सब्सिडी जरूर देती है, फिर भी अभी ये उतना लोकप्रिय नहीं हो पाया। लोगों को लगता है इस पैसे में हम कुछ और कर लेंगे, क्योंकि बिजली की सुविधा हमारे पास रहती है। छत्तीसगढ़ जैसे स्टेट में चौबीसों घंटे लगभग तेईस चौबीस तेईस साढ़े तेईस घंटे बिजली तो मिलती ही है, तो डैम श्योर है। गांव में भी आजकल बाईस तेईस घंटे बिजली मिल ही रही है। हंड्रेड परसेंट लगभग आपका विद्युतीकरण भी लगभग हो ही गया है। तो लोगों को लगता है कि यार क्या ही करें, मतलब लोगों को चीजें एकदम आसान लिखती। जब लगेगा ना पावर कट स्टार्ट होगा, जब हमको सुविधाएं मिलने बंद होगी, तब हो सकता है चीजें समझ आएंगी। तो फिलहाल हमारे पास जो है कॉस्ट फैक्टर थोड़ा सा ज्यादा है। ये देखिए चौबीसों घंटे पावर सप्लाई भी एक समस्या है रिन्यूएबल यानी कि आपकी ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों में। मैंने बताया ना सबकी अपनी अपनी खासियत है, जैसे कि सौर ऊर्जा, भाई ये आपके चौबीसों घंटे उपलब्ध नहीं हो सकता, ट्वेंटी फोर सेवन उपलब्ध नहीं होगा, साथ ही साथ वर्षा के दिनों में भी उपलब्ध नहीं होगा। पवन ऊर्जा सभी जगह उपलब्ध नहीं होगा, बोले पवन ऊर्जा तो चलो ये तो चौबीसों घंटे उपलब्ध हो जाएगी, तो सभी जगहों पर नहीं है, सभी जगह पर उपलब्धता इसकी नहीं है। जैसे छत्तीसगढ़ में खुद ही ले लो भाई, आप पता चल रहा है कोई बच्चा लिख रहा है, है ना, कि रिन्यूएबल एनर्जी की संभावना है, उसमें लिख दिया छत्तीसगढ़ में पवन ऊर्जा की अपार संभावना है, या फिर लिख दिया छत्तीसगढ़ में तुम्हारा लाइक कौन सा ऊर्जा, टाइडल ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा की अपार संभावना है। ऐसा नहीं करना है भाई, जो ऊर्जा है हमारे पास जिसकी संभावना है, जो हम देख सकते हैं, जिसको हम यूज कर सकते हैं, केवल उसी को ही अपने को लिखना है। ठीक है, तो चौबीसों घंटे हमारे पास ऊर्जा संसाधन उपलब्ध नहीं है। ठीक, इसके अलावा आप चाहे तो बायोमास वाले में भी आप डाल सकते हैं। अच्छा, बायोमास के लिए आपको चाहिए रहता है रॉ मटेरियल, तो भाई जब तक आपके पास रॉ मटेरियल है तब तक आप निकालो, नहीं है तो फिर ये भी आपका लिमिटेड सोर्सेस के अंतर्गत है। हालांकि हमारे पास रहता है, इतनी सारी चीजें हैं, बट उसको प्रॉपर उस जगह पर लेकर जाना, आप जगह जगह पर तो नहीं लगाओगे। बायोमास से संबंधित जैसे आपने देखा होगा एथेनॉल प्लांट जो लगाए जा रहे हैं, मक्का आधारित लगाए जा रहे हैं आपके, गन्ना आधारित जो है वो लगाए जा रहे हैं, हर जगह तो नहीं लगा रहे, तो जहां पर लगा रहे हैं वहीं पर ऊर्जा का उत्पादन नहीं लगा रहे, तो आपको डिपेंडेंसी होना पड़ता है अगेन किस पर, ऊर्जा के परंपरागत संसाधनों पे, यानी कि ओल्ड सोर्सेस पे। ठीक, फिर हम यहां पर देखते हैं एग्रीकल्चरल सेक्टर्स, मतलब यहां पे कृषि क्षेत्रों की यहां पर हम बात कर लेते हैं। कौन सा क्षेत्र है? कृषि क्षेत्र। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में आपको भारी पावर यानी कि ज्यादा ऊर्जा चाहिए होता है, तो एग्रीकल्चर सेक्टर में अभी उतना ज्यादा सक्सेस नहीं है। हालांकि सरकार द्वारा अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग जगहों पर पंप को ऊर्जीकृत करने के लिए, यानी कि जितने भी आपके पंप होते हैं जहां से ट्यूबवेल्स होते हैं, विशेष रूप से उसको ऊर्जीकृत करने के लिए, इलेक्ट्रिफिकेशन, इलेक्ट्रीफाई करने के लिए सरकार द्वारा अलग-अलग स्कीम्स जो है लेकर आई गई है। ये स्कीम चल भी रही है, सक्सेस भी है, लेकिन उस स्तर पर सक्सेसफुल ये नहीं हुआ है। कारण क्या होता है ध्यान से समझना। जैसे मैंने पहले ही बताया कि ज्यादातर जैसे कि जो पंप होते हैं वो ज्यादातर क्या होंगे आपके सौर ऊर्जा से संबंधित होंगे, रिन्यूएबल एनर्जी के केसेस में बोल रहा हूं, रिन्यूएबल एनर्जी केसेस में बोल रहा हूं, ठीक है। और मुख्य उद्देश्य जो रहता है यहां पर किसके, किससे संबंधित होता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में होता है आपका सिंचाई से संबंधित। किससे संबंधित? सिंचाई से, यानी कि इरिगेशन। और आप सभी को पता है इरिगेशन के लिए चाहिए होता है आपको भारी भरकम इलेक्ट्रिसिटी। मतलब आपको जान के आश्चर्य होगा भाई, जो आप घरेलू तौर पे यूज करते हो, देखो नो डाउट इंडस्ट्री लेवल पे तो बहुत बड़े लेवल पे आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है, शहरों में भी आप देखेंगे तो वहां भी ठीक ठाक चाहिए होती है, मॉल वगैरह में तो ठीक ठाक चाहिए, बट घरेलू जो डोमेस्टिक उपयोग है ना उसमें कुछ खास नहीं है भाई। मतलब आप समझिए जो पंप को चलाने के लिए, मतलब जो ट्यूबवेल से उसको चलाने के लिए आपको वो भी कंटिन्यू सप्लाई करना रहता है, लगातार पानी three H P, five H P, seven H P, तो इलेक्ट्रिसिटी तो नो डाउट बहुत ज्यादा जाता है। आपने देखा भी होगा या कहीं आप जाके पता भी करें जिनके यहाँ पंप वगैरह रहता है, ट्यूबवेल रहता है, तो पर्टिकुलर उस मीटर से कितने का बिल जलता है या कितने की बिजली खपत होती है, आप जाके वहां पे बिल्कुल पता कर सकते हैं। घरेलू से तो बहुत बहुत ज्यादा होता है, ये तो यूनिट कॉस्ट भी ज्यादा लगता है और यस वो इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा खींचता भी है, ठीक है। तो चौबीसों घंटे तो उपलब्धता यहां पर आपको मिलेगी नहीं। तो एग्रीकल्चर सेक्टर जहां सबसे ज्यादा चाहिए आपको, विशेष रूप से भारत एक ऐसा देश है जो कृषि प्रधान देश है और यहां पर 30-35% से ज्यादा सिंचित क्षेत्र भी नहीं है, मतलब हमको कहीं ना कहीं डिपेंड होना पड़ता है और आने वाले समय में हम सिंचित क्षेत्र भी बढ़ेंगे, यानी कि इन संसाधनों पर भी आपको निर्भरता बढ़ेगी। ऐसे केसेस में इनका यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर का, कृषि क्षेत्र का इन पर निर्भर होना कहीं ना कहीं थोड़ा चैलेंज है। कब तक? जब तक हम इन संसाधनों में वृद्धि ना कर ले, क्योंकि कंटिन्यू पावर सप्लाई होना, कृषि क्षेत्र में ज्यादा मात्रा में विद्युत का आवश्यक होना, ये कहीं ना कहीं हमारे लिए चैलेंज है। हाँ, हम तरीके कुछ और कर सकते हैं, हम सिंचाई के साधनों में कुछ और ऐसे परिवर्तन या बदलाव कर सकते हैं जिसमें विद्युत ऊर्जा का उपयोग कम से कम हो। कुछ ऐसी चीजें कर सकते हैं जिसमें सह उत्पादन हो, को जनरेशन हो, तो इसको ओवरकम किया जा सकता है। तो ये कुछ हमारे पास मेजर चैलेंजेस हैं ऊर्जा के नवीनीकृत संसाधनों को लेकर। अब हम जो सॉल्यूशन के रूप में हम इसको लिखेंगे, मतलब क्या-क्या हम जो है निष्कर्ष पर पहुंचते हैं, यानी कि हमारा कंक्लूजन जो होगा या जो सॉल्यूशन जो होगा, सॉल्यूशन जो होगा वो इस प्रकार से होगा। जितनी हमारे पास सरकारी नीतियां हैं, सरकारी नीतियां हैं, वो सब यहां पर अपने को समराइज करते हुए लिखना है। साथ ही साथ यह बताना है जो मैंने स्टार्टिंग में यहां पर बताया, जो मैंने स्टार्टिंग में यहां पर बताया कि ये हमारे लक्ष्य है और इन लक्ष्य को प्राप्त करते हुए हम इस प्रकार ऊर्जा के संसाधनों को हम सुरक्षित रख सकते हैं। साथ ही साथ हम यह कह सकते हैं कि भारत आने वाले समय में निस्संदेह, लाइक जितने हमारे वेस्टर्न स्टेट्स हैं या वेस्टर्न आपके नेशंस हैं, आप वहां पर देखिएगा कि वो जो है ऊर्जा के इन संसाधनों पे उनकी जो निर्भरता है वो 50% से अधिक है। कुछ ऐसे भी देश हैं जो लगभग लगभग 90-100% तक को टच किए हुए हैं। तो आने वाले समय में हमारे पास टेक्नोलॉजी की उपलब्धता, यानी कि हम तकनीकी रूप से अधिक सक्षम हो, साथ ही साथ हम जो है लोगों को अवेयर करें, क्योंकि मैंने बताया एक बड़ा फैक्टर यह भी है कि लोग इस बारे में अवेयर नहीं होते, उनको ट्रेडिशनल चीजें ही पसंद होती हैं। तो लोगों को अवेयर करना, टेक्नोलॉजी और साथ ही साथ बड़े स्तर पे एनर्जी जो सबमिट होते हैं और साथ ही साथ जो हमारे आपस में समझौते होते हैं, आपने देखा होगा जब भी हम लाइक यूएई जाते हैं या हम जर्मनी जाते हैं, नॉर्वे जाते हैं, स्वीडन जाते हैं, तो उन देशों के साथ हम ऊर्जा के इन नवीनीकृत संसाधनों पर भी एनर्जी डील भी करते हैं। तो ये आने वाले समय में हमारे लिए हेल्पफुल होने वाला है और एक समय के बाद डेफिनेटली हम इसको अचीव करेंगे, हम इस लक्ष्य को प्राप्त करेंगे और ऊर्जा संकट से भी मुक्ति पाएंगे। तो इस प्रकार से हम इसको कंक्लूड करके इस अपने आंसर को समराइज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा बताया गया यह जो लेक्चर है आप सभी को समझ आया होगा।
आपको समझ आया या नहीं आया, वीडियो को एक बार और जरूर देखें और कमेंट करें, और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं ये भी आप लिखें, ताकि हम आने वाले समय में आपके लिए वीडियो लेकर आए। तो बने रहे हमारे साथ competition community के साथ। Thank you so much. जय हिंद।